नमस्कार दोस्तों NTV motivation YouTube channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, औरत को घर की लक्ष्मी का दर्जा दिया गया है। किसी भी घर में एक औरत का होना बहुत ही मायने रखता है। एक औरत घर में खुशियां ला सकती है, इसीलिए उसे धन की देवी माता लक्ष्मी का रूप माना जाता है। उसमें इतनी शक्ति होती है कि वो घर में खुशियां भर सकती है और अपनी वाणी की वजह से वो बहुत कुछ कर सकती है। दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से ऐसी महिलाओं के बारे में जानकारी देने वाले हैं जो महिलाएं घर में कुछ ऐसे काम करती हैं जिसकी वजह से घर में लक्ष्मी जी की कृपा हमेशा बनी रहती है। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको इसी दिलचस्प जानकारी के बारे में जरा विस्तार से बताएंगे। दोस्तों, कृपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाएंगे। और रोज़ाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। नंबर एक, घर की देखभाल करना। दोस्तों, जिस किसी भी घर की महिला अपने घर की खास देखभाल करती है, जैसे कि घर की सफाई रखना और झाड़ू पोंछा करना, ऐसे घर में माता लक्ष्मी जी हमेशा प्रसन्न रहती हैं और उस घर में हमेशा ही खुशहाली बनी रहती है और उस घर का माहौल भी ठीक रहता है। और जिस घर में धन की देवी लक्ष्मी का वास होता है, वहाँ कभी भी पैसों से जुड़ी परेशानियां नहीं होती। नंबर दो, दान दक्षिणा का भाव रखना। दोस्तों, जिस घर की महिलाएं अपने मन में दान दक्षिणा का भाव रखती हैं, उस घर में हमेशा खुशहाली बनी रहती है, क्योंकि दान करने से मन स्वच्छ रहता है और लोगों के प्रति प्रेम भी बढ़ता है। किसी भी निर्धन व्यक्ति की सहायता करने से मन को बहुत प्रसन्नता प्राप्त होती है और उस निर्धन व्यक्ति की दुआएं भी मिलती हैं, जिससे धन की देवी माता लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। दोस्तों, आज का वीडियो बस यहीं तक। हम आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और रोज़ाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए, ताकि भविष्य में आने वाली हमारी सभी वीडियोज़ को आप आसानी से देख सकें। दोस्तों, मैं मिलता हूं आपसे एक ऐसी ही इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।